अस्सलाम वालेकुम कैंसेरियंस, आप सब कैसे हैं? उम्मीद है ठीक ठाक होंगे, खुशबाश होंगे। हम यहाँ पे मौजूद हैं आपकी रीडिंग के लिए और देखते हैं कि आज आपकी रीडिंग जो है वो आपके कार्ड्स, आपकी एनर्जी आज हमसे क्या कहती है। ओके, कार्ड्स को हम अच्छे तरीके से शफल कर लेंगे और फिर देखेंगे कि आपके लिए क्या आज मौजूद है। ओके, हम आपकी एनर्जी का कार्ड निकालेंगे, आपके पार्टनर की एनर्जी का कार्ड निकालेंगे, आप दोनों के दरमियान में डिवाइन वाइब का कार्ड निकालेंगे। उसके अलावा फाइनेंशियल एनर्जी, सरप्राइज और सपोर्ट कार्ड्स भी निकालेंगे। Bottom of the deck check करेंगे, इसलिए क्योंकि ये जो पूरा एक कार्ड्स का एक पूरा एक होता है, ये सब इंसान की ज़िंदगी में पेश आने वाले वाक़यात होते हैं जो कि हमें कभी ना कभी ये सब मामलात हमारी ज़िंदगी में पेश आते हैं। और देखते हैं कि आपके लिए आज क्या कार्ड्स मौजूद हैं। हम फ्लिप कार्ड्स नहीं लेंगे कैंसेरियंस, और देखते हैं कि आपकी एनर्जी हमसे क्या कहती है। Sorry, no flip cards. Okay जी, तो कैंसेरियंस, ये आपकी एनर्जी का कार्ड है, ये आपके पार्टनर की एनर्जी का कार्ड है, ये आप दोनों के दरमियान में डिवाइन वाइब है, ये फाइनेंशियल एनर्जी का कार्ड है, ये सरप्राइज और ये सपोर्ट कार्ड है। ओके जी, बॉटम ऑफ द डेक आपके लिए knight of wands, king of cups, death और थ्री ऑफ वॉन्ड्स के कार्ड नज़र आते हैं। कैंसेरियन देखते हैं कि आपका पहला जो कार्ड है वो हमसे क्या कहता है। ओके जी, कैंसेरियन थ्री ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड आपके रिलेशनशिप सेक्टर में आया है। रिलेशनशिप सेक्टर के अंदर थ्री ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड आने का मतलब है कि आप रिकॉन्सिलिएशन चाहते हैं, यानी आप और आपका पार्टनर एक दूसरे को पहले से जानते हैं और लेकिन अभी काफ़ी टाइम से आप दोनों के दरमियान में कम्युनिकेशन गैप आ गया था। वो कोई कॉन्फ्लिक्ट की वजह हो सकती है या कोई ऐसा कोई मामला था, दूरी की वजह से में भी कोई डिस्टेंस डिस्टेंट रिलेशंस होते हैं, मे बी कोई ऐसा इशू हो सकता है। देखते हैं कि आपका पार्टनर किस एनर्जी में मौजूद है कैंसेरियंस। ओके, आपका पार्टनर जो है वो किंग ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी के अंदर नज़र आता है। किंग ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी को रिलेशनशिप सेक्टर में अगर देखा जाए तो बहुत ही खूबसूरत पॉजिटिव कार्ड माना जाता है। लेकिन कैंसेरियंस, आपका पार्टनर जो है वो एज में कुछ मैच्योर नज़र आता है और मेंटली ज़्यादा स्टेबल नज़र आता है। कैंसेरियंस बहुत ही केयर करने वाले लोग होते हैं, लेकिन आप इस टाइम थ्री ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी में नज़र आते हैं। आप अपने पार्टनर की एनर्जी से मैच करते हुए नहीं नज़र आते। आप दोनों के दरमियान में डिवाइन वाइब में जो है ना वो three sorry five of cups की एनर्जी नज़र आती है। फाइव ऑफ कप्स की एनर्जी में यानी कि ये देखिए तीन कप यहाँ पे गिरे हुए नज़र आते हैं और जो ये जो एक डिवाइन वाइब दरमियान है, यानी कि ये शख्स जो है ये बहुत ही जो है ना अफसुर्दा उदास नज़र आता है और लेकिन एक ही पीछे दो कप जो है ना वो यहाँ पे मौजूद हैं, लेकिन ये शख्स का पूरा ध्यान जो है वो पूरी पूरे मामला जो हैं वो इन तीन कप्स की तरफ जो है ना वो नज़र आते हैं। इससे मुझे एक जो वाइब आ रही है वो ये है कि आप और आपके पार्टनर के दरमियान जो पहले कुछ वक्त पहले जो एक मामलात हुए थे वो यकीनन जो है ना कोई ऐसी मोड़ पर आकर रुके थे जिसकी वजह से मामलात जो है ना वो जो है ना वो कम्युनिकेशन गैप या कॉन्फ्लिक्ट या इस तरह की कोई झगड़े की सिचुएशन कोई बनी थी, लेकिन यहाँ पे होप मौजूद है आपके लिए। कैंसेरियंस देखते हैं, बाद में इसको क्लैरिफाई करेंगे और देखेंगे कि आपके लिए जो है ना वो डिवाइन वाइब क्या कहती है। ओके कैंसेरियंस, आपके लिए फाइनेंशियल एनर्जी के लिए जो है ना वो एट ऑफ सोर्ड्स का कार्ड मौजूद है। एट ऑफ सोर्ड्स का कार्ड जो है ना वो इस चीज़ को ज़ाहिर करता है कि आप अपने आप को, चाहे वो जॉब सेक्टर है चाहे वो बिज़नेस के मामलात हैं, आप अपने आप को बहुत ही बाउंड महसूस करते हैं। अपने आप को, आपको यकीनन रास्ता नज़र नहीं आ रहा, आपको फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स का सामना है इस टाइम। कैंसेरियंस, कैंसेरियन लोग जो होते हैं वो बहुत ही केयर करने वाले लोग होते हैं, लेकिन जैसा कि यहाँ पर भी आपको नज़र आता है, आप थ्री ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी में नज़र आते हैं। जो पहला कार्ड होता है बहुत जो है ना वो स्ट्रॉन्ग कार्ड होता है हमारी पूरी रीडिंग के अंदर, वो कहीं ना कहीं पे इफेक्ट ज़रूर करता है। आपका पार्टनर इस टाइम किंग ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी में नज़र आता है। आप दोनों के दरमियान में मे बी मनी प्रॉब्लम जो है मौजूद है। फाइनेंशियल प्रॉब्लम होने की वजह से आप शायद कुछ तल्ख हो गए हैं और आप अपने आप को, आपको रास्ता नज़र नहीं आ रहा कि आपको क्या करना चाहिए। बाद में इसको क्लैरिफाई करेंगे और देखेंगे कि कैंसेरियंस आपके लिए इसका क्लैरिफिकेशन कार्ड क्या निकलता है। सरप्राइज कार्ड के तौर पे देखते हैं, टावर कार्ड यहाँ पे मौजूद है। टावर कार्ड का सरप्राइज कार्ड में आने का मतलब ये है कि कोई ऐसा सडन चेंज आपकी ज़िंदगी के अंदर आएगा जो कि बज़ाहिर आपको लगेगा कि एक नेगेटिव चेंज है, लेकिन जो चेंजेस होते हैं जो टावर के ऊपर, क्योंकि ये देखें ये जो बिजली यहाँ पे गिरती हुई नज़र आती है, ये सब जो होते हैं ये इंसानों का काम नहीं है, ये ये कोई डिवाइन एक मामला होता है। आप बज़ाहिर अपने जिस रुख पर मेहनत करते हुए और जो मामला आप ठीक करने की कोशिश करते रहे हैं, जिस चीज़ के लिए आप एफ़र्ट करते रहे हैं, मे बी कुदरत आपका वो जो है ना वो वो पैटर्न चेंज करना चाहती है या वो रूट चेंज करना चाहती है, जिसकी वजह से ये एकदम से ये एक ऐसा मामला आपकी ज़िंदगी में आएगा बज़ाहिर जो कि नेगेटिव लगता है, लेकिन इनफैक्ट अगर ब्रॉडर एस्पेक्ट में देखा जाए तो ये एक पॉजिटिव चेंज होता है। इसको बाद में क्लैरिफाई करेंगे। जो आपका सपोर्ट कार्ड है उसके अंदर यहाँ पे फाइव ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड नज़र आता है। फाइव ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड जो है ना ये एक हीटेड आर्ग्यूमेंट को ज़ाहिर करता है, यानी कि आपके इर्द गिर्द के लोग जो हैं वो कोई इतना बहुत ही अपनी वॉइसेस जो हैं बहुत ज़्यादा रेज़ करते हुए नज़र आते हैं। कोई आपस में जो है ना वो इस तरह के मामलात हो सकते हैं जैसे झगड़ा, कॉन्फ्लिक्ट की सिचुएशन, एंगर के मामलात हो सकते हैं। इसको बाद में क्लैरिफाई करेंगे और देखेंगे कि ये कार्ड यहाँ पे क्यों मौजूद है।
ओके कैंसेरियंस, यहाँ पे आपकी रीडिंग जो है ना मुझे कुछ जैसे आपके मामला मुझे कुछ डिस्टर्ब्स नज़र आते हैं। ओके देखते हैं, ये देखिए यहाँ पे आपके और आपके पार्टनर की जो एनर्जी है वो ये है कि आप जो है ना वो थ्री ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी के अंदर नज़र आते हैं और आपका पार्टनर किंग ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी में नज़र आता है और आप दोनों के दरमियान में ये फाइव ऑफ कप्स की एनर्जी है। फाइव ऑफ कप्स की एनर्जी जो है उसके अंदर आपको एटलीस्ट एक होप रखनी चाहिए कि आपके मामलात जो हैं वो बिल्कुल एंड की तरफ नहीं गए। देयर इज़ अ होप, आपका पार्टनर आपके लिए पॉजिटिव फीलिंग रखता है, लेकिन वो आपसे कोई भी इररिस्पॉन्सिबल या कोई इमेच्योर बिहेवियर एक्सपेक्ट नहीं करता। इसको क्लैरिफाई करते हैं और देखते हैं आप भी उनके लिए पॉजिटिव जज्बात रखते हैं और आप यकीनन अपनी गलतियों को बेहतर करने पर तैयार हैं। कैंसेरियंस बहुत केयरिंग लोग होते हैं, अगर उनसे जाने अनजाने कोई इस तरह के मामलात हो जाते हैं तो वो यकीनन अपने अंदर बेहतरी लाने की कोशिश करते हैं, इसलिए क्योंकि उनको रिश्तों को जोड़े रखना बहुत पसंद होता है। क्लैरिफाई करते हैं और देखते हैं कि फाइव ऑफ कप्स का क्लैरिफिकेशन कार्ड क्या निकलता है। ओके जी, ये देखिए थ्री ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड यहाँ पे नज़र आता है। थ्री ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड अगर इस तरह देखा जाए, ये देखिए कि आपका पार्टनर भी जो है ना, जैसे आप मुंतज़िर नज़र आते हैं, इसलिए क्योंकि ये जो डिवाइन वाइब का कार्ड होता है ये वाइस वर्सा होता है, ये दोनों के लिए सेम वाइब जाती है। आप और आपका पार्टनर दोनों जो है ना वो एक दूसरे के लिए जो है ना वो इंतज़ार की कैफियत में नज़र आते हैं, यानी कि शायद वो ये सोचते हैं कि कौन पहल करेगा। अपने रिश्तों में से अना को निकालिए, इसलिए क्योंकि अगर किसी रिश्ते के अंदर अना आ जाती है तो फिर अना जीतती है और रिश्ता इंसान हार जाता है। आप अपने पार्टनर को अगर किसी रिश्ते की हमारी ज़िंदगी में अहमियत है तो उनको उनकी अहमियत बताने में कोई हर्ज नहीं है। और हम जो हैं अपने पार्टनर को ये बता के कि हम उनके लिए पॉजिटिव फीलिंग्स रखते हैं, पॉजिटिव वाइब्स रखते हैं, हम उनकी केयर करते हैं, तो दूसरा शख्स यकीनन आपको जो है ना वो उसका जवाब देगा, उसका उसी पॉजिटिव वाइब से वो आपको जवाब देगा। आप जो है ना वो अपने आप को, आपको कम्युनिकेशन गैप ख़त्म करने की ज़रूरत है कैंसेरियंस। और आप जो ऐसे लोग होते हैं कि आपकी बात में असर भी बहुत ज़्यादा होता है, आपको आई थिंक सो कि ये मामला करने की ज़रूरत है। आपका पार्टनर जो एक बज़ाहिर एक बिल्कुल एक शान बेनियाजी में बैठा नज़र आता है, लेकिन आपको अपने पार्टनर को अपने मामलात के बारे में आगाह करना चाहिए, अपनी फीलिंग्स के बारे में आगाह करना चाहिए। आपका पार्टनर, क्योंकि आप ईमानदाराना तौर पे अपने पार्टनर को अपनी फीलिंग्स का इजहार करें, क्योंकि आप यहाँ पे बहुत ही उदास नज़र आते हैं उनके बगैर, लेकिन आप दोनों के दरमियान में खूबसूरत टू ऑफ कप्स की एनर्जी भी मौजूद है। जब आप अपने पार्टनर को अपनी फीलिंग्स के बारे में बताएंगे तो वो यकीनन आपको ना सिर्फ पॉजिटिव रिस्पॉन्स देंगे बल्कि आपकी बहुत बड़ी पावर भी साबित होंगे। ओके कैंसेरियंस, देखते हैं कि आपके जो फाइनेंशियल एनर्जी में एट ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है, इसको क्लैरिफाई करते हैं और देखते हैं कि आपके लिए क्लैरिफिकेशन कार्ड क्या निकलता है। जॉब सेक्टर है या बिजनेस सेक्टर है, आपको जो है ना वो इस टाइम आप फाइनेंशियली डिस्टर्ब नज़र आते हैं। मे बी बिल्स।
भी आप इस टाइम पे करने के काबिल नहीं हैं। लेकिन ये कि ये आप याद रखिए कि जो सोर्ड्स की जो सोर्ड्स की एनर्जी होती है वो एक बिल्कुल मेंटल कंडीशन होती है, यानी आपको बज़ाहिर तो रास्ता होगा, लेकिन क्योंकि ये देखें जैसे आंखों पे पट्टी बंधी हुई है और रास्ता नज़र नहीं आ रहा और इस टाइम आप अपने आप को बंधे हुए की कैफियत में महसूस करते हैं। कैंसेरियंस इसको क्लैरिफाई करते हैं और देखेंगे कि आप जो है ना आपके लिए क्या एनर्जी निकलती है। ये देखिए टेन ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड आपको नज़र आता है। आप इस टाइम ये देखें एट ऑफ सोर्ड्स का कार्ड, ना सिर्फ ये कि मेंटली स्ट्रेस्ड हैं आप इस टाइम में, लेकिन ten of wands, ten of wands जो है ना वो बहुत ही एक ऐसा जो कार्ड माना जाता है जो कि जो कि बहुत ही ऐसा बर्डन जो कि इंसान की कमर तोड़ के रख देता है। एक ऐसी एनर्जी में आप नज़र आते हैं, बहुत ही एक ऐसे मामलात के आप वो ऐसे नेगेटिव लोगों से भरे हुए हैं जो कि ना सिर्फ ये कि आपका आपका बोझ नहीं बटा रहे, लेकिन ना सिर्फ ये कि आपका बोझ नहीं बटा रहे और बल्कि आपको टीज़ भी करते हुए नज़र आते हैं, आपका बोझ मज़ीद बढ़ाते हुए नज़र आते हैं, आपकी टेंशन्स में इजाफ़ा करते हुए नज़र आते हैं, आपको मेंटल स्ट्रेस और फिज़िकल हार्म देते हुए नज़र आते हैं। आप इस टाइम एक फाइनेंशियल एनर्जी में आप इस टाइम एक डिस्टर्ब कैफियत के अंदर नज़र आते हैं, जिसकी पूरी वजह इस सेकंड कार्ड में नज़र आती है कि जो एक सरप्राइज़ आपके लिए मौजूद है, चीज़ें आपकी आपसे संभल नहीं रही हैं कैंसेरियंस, इसलिए क्योंकि यहाँ पे सरप्राइज़ के तौर पे टावर कार्ड मौजूद है। टावर कार्ड जो होता है जो बज़ाहिर हमने जो सोचा होता है, जो प्लान किया होता है, जिसके लिए हम एफ़र्ट्स करते रहे होते हैं, वो मामलात हमारी चॉइस के मुताबिक नहीं होते, हमारी एफ़र्ट्स के मुताबिक नहीं होते और हम जिसकी वजह से बहुत परेशान हो जाते हैं, बहुत एक नेगेटिव एनर्जी में चले जाते हैं, स्ट्रेस में चले जाते हैं। हमें हर शख्स और हर एक की बात हमें बुरी लगने शुरू हो जाती है इस वजह से, क्योंकि हम समझते हैं कि हम शायद वो अचीव नहीं कर पा रहे थे। लेकिन आपको अपने बारे में कुदरत का फ़ैसले को मंजूर करने की ज़रूरत है। इसको क्लैरिफाई करते हैं और देखते हैं कि आपके लिए टावर कार्ड का क्लैरिफिकेशन कार्ड कैंसेरियंस क्या निकलता है। ओके, ये देखिए किस कदर खूबसूरत एनर्जी जो है ना वो आपके लिए मौजूद है। जैसा कि मैंने आपसे पहले भी कहा था, फोर ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड क्लैरिफिकेशन कार्ड के तौर पे निकला है। जैसे कि मैंने आपसे कहा था कि टावर कार्ड बज़ाहिर वो मामला होता है कि जो कि हमें लगता है कि बिल्कुल एक नेगेटिव सिचुएशन हमें पेश आई है, लेकिन इनफैक्ट वो बहुत ही एक पॉजिटिव सिचुएशन होती है। लेकिन ब्रॉडर एस्पेक्ट में अगर उसको देखें तो बज़ाहिर तो हम अपनी एफ़र्ट्स के पूरा ना होने की वजह से अपने सारे मामलात, अपनी सारी कोशिशों के रायगां जाने पर, ज़ाया होने पर हम बहुत अफसोस करते हुए नज़र आते हैं। लेकिन हमें अपने बारे में जो गॉड है, जो खुदा है, जो भगवान है, जो अल्लाह है, जिस भी मज़हब से आप ताल्लुक़ रखते हैं, हमें उसके उसके प्लान को ट्रस्ट करने की ज़रूरत है। इस वजह से कि उन्होंने हमारे लिए बहुत ही खूबसूरत प्लान किया हुआ है। ये एक अच्छे मैरिटल रिलेशन का पॉजिटिव कार्ड माना जाता है। इसके अलावा ये जॉब और बिज़नेस में भी पॉजिटिविटी का कार्ड माना जा, जाता है। यानी कि बज़ाहिर जो एक बहुत ही नेगेटिव सिचुएशन आपके लिए मौजूद थी वो उस उस नेगेटिविटी को सब्र के साथ आप गुजारिए। ये देखिए इस नेगेटिव सिचुएशन को इस बर्डन की और एक स्ट्रेस की और एंगर की और जो है ना वो एक सप्रेस काइंड ऑफ फीलिंग आपको इसमें मौजूद है। इस सिचुएशन से जो फाइनेंशियल एनर्जी में आपको मौजूद थी इसकी वजह से आप जैसे अपनी आपकी हेल्थ भी जो है ना वो निगलेक्ट होती जा रही थी, लेकिन इस सब को आपने सब्र से बर्दाश्त करना है, लेकिन डिवाइन से अपना कनेक्शन जोड़े रखिए। इस वजह से क्योंकि जब डिवाइन से आपका कनेक्शन पावरफुल हो पावरफुल होगा, दुआ का सहारा लें, कोई भी मज़हब हो, दुआ जो है ना वो किसी भी मज़हब में मना नहीं है, वो आपको अंदर से मजबूत करती है, दुआ का सहारा लें और फिर ये जो एक सिचुएशन आपको पेश आएगी उससे आप बहुत ईजीली स्मूथली निकलते चले जाएंगे। बस गो विद द फ्लो वाली सिचुएशन के आपको करने की ज़रूरत है। देखिए आगे आपके लिए कितनी खूबसूरत पॉजिटिविटी मौजूद है। एक बिज़नेस के अंदर जो है ना वो एक जॉब के और बिज़नेस के अंदर जो है ना वो एक फ्लरिशिंग खूबसूरत ब्राइट एनर्जी मौजूद है और रिलेशनशिप सेक्टर में भी बहुत ही स्मूथ एनर्जी नज़र आती है मुझे। कैंसेरियंस आपके लिए बहुत ही पॉजिटिव सरप्राइज़ यहाँ पे मौजूद है। ये देखिए यहाँ पे जो फाइव ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी है, जो सपोर्ट कार्ड है आपका, इसको इसको क्लैरिफाई करते हैं और देखते हैं कि आपके लिए इसका क्लैरिफिकेशन कार्ड क्या निकलता है। फ्लिप कार्ड्स नहीं लेंगे। ओके, ये देखिए नाइट ऑफ कप्स की एनर्जी यहाँ पे नज़र आती है। ये सपोर्ट कार्ड है आपका। सपोर्ट कार्ड के अंदर फाइव ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड और उसके क्लैरिफिकेशन कार्ड के तौर पे नाइट ऑफ कप्स का कार्ड है। नाइट ऑफ कप्स का कार्ड एक positive solid offer, love offer आपको आ सकती है, जो कि बज़ाहिर एक आ, आ, इतनी फास्ट मूवमेंट नहीं है, लेकिन ये है कि ये बिल्कुल पॉजिटिव होती है, इसकी पॉजिटिविटी में कोई शक नहीं है। लेकिन आपको इस आर्ग्यूमेंट से बचने की ज़रूरत है। अपने उन वो कॉन्फ्लिक्ट करने वाले दोस्त और वो झगड़ा करने वाले लोग, आपको उनकी तरफ एक कप ऑफ लव बढ़ाने की ज़रूरत है। वो लोग जो एक दूसरे के साथ बैठ के बात तक करने पे तैयार नहीं, आपको उनको वो पॉजिटिविटी उनकी तरफ लाने की ज़रूरत है। इसलिए क्योंकि जब आप ऐसा करेंगे तो आप एक काइंड का, जब आप झगड़ा ख़त्म करवाएंगे तो आप एक काइंड का गुड कार्मा क्रिएट करेंगे और जब आप गुड कार्मा क्रिएट करेंगे तो चीज़ें बिल्कुल आप सबके लिए स्मूथ होती जाएंगी। मे बी आप लोग वर्क कोलीग्स हो सकते हैं जो एक दूसरे की टांग खींचते हुए नज़र आते हैं, कोई ऐसे बिजनेस पार्टनर्स हो सकते हैं जो कि कॉन्फ्लिक्ट की सिचुएशन में मौजूद हैं और एक दूसरे को एक दूसरे को जो है ना बजाय हेल्प करने के एक दूसरे को के लिए नेगेटिव फीलिंग रखते हुए नज़र आते हैं, लेकिन आप सब कभी एक अच्छे दोस्त रहे हैं। तो आपको ये देखिए, ये जो आप दोनों के दरमियान में डिवाइन वाइब आपके आपके पार्टनर के दरमियान में, सब चीज़ों के दरमियान में जो डिवाइन वाइब का कार्ड आया था वो ये थ्री ऑफ कप्स, ये तीन कप्स गिरे हुए नज़र आते हैं, लेकिन ये यहाँ पे दो कप यहाँ पे मौजूद हैं। आपको अपनी पॉजिटिविटी जो है ना वो अपने सब दोस्तों के साथ शेयर करने की ज़रूरत है। लेकिन ये कि अगर पॉजिटिविटी आप शेयर ना कर सकें, वक्ती तौर पे फुली अपनी पॉजिटिविटी शेयर ना कर सकें, तो एटलीस्ट अपने हिस्से की नेगेटिविटी वहाँ से ख़त्म कर दीजिए, नेगेटिविटी निकाल दीजिए, झगड़े के अंदर ना पड़ें, इसलिए क्योंकि इससे आपकी मेंटल हेल्थ मुतासर होती है। किसी को हरा कर इंसान किसी आ, किसी के साथ जब इंसान झगड़ा करता है, उसको झगड़े में तो हम हरा लेते हैं, लेकिन साथ ही साथ हम एक अच्छे दोस्त को, एक अच्छे फैमिली मेम्बर को हार जाते हैं। आपको ऐसा नहीं करना। चीज़ें तो आती जाती रहती हैं, लेकिन ये कि जो अगर रिश्ते खो जाएं तो फिर वो मिलना बहुत मुश्किल है। आपको जो है ना बहुत ही सोच समझ के, बहुत ध्यान से मामलात को संभाल कर चलने की ज़रूरत है। कैंसेरियंस, आपके लिए बहुत पॉजिटिविटी मौजूद है, खूबसूरत एनर्जी यहाँ पे मौजूद है और आपको डिवाइन हेल्प के तौर पे ये एनर्जी दी जाएगी, लेकिन आपको अपने हिस्से का गुड कर्मा, अपने हिस्से की नेकी करनी होगी और फिर मामलात आपके लिए खूबसूरत एनर्जी में और बेहतरी की तरफ जाते हुए मुझे नज़र आते हैं। कैंसेरियंस, आपको केयरफुल रहने की ज़रूरत है। किसी की नेगेटिविटी को अपने ऊपर हावी ना होने दें, अपने हिस्से की पॉजिटिविटी माशरे में ज़रूर फैलाएं, कहीं ना कहीं बेहतरी ज़रूर आएगी। Hope you enjoy the reading और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसी लगी है और mujhy support करना चाहें तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा नंबर मौजूद है। Hope you enjoy the reading. Thank you. अल्लाह हाफिज़। दूसरों के साथ शेयर भी कीजिए मेरी वीडियोज़ को।